भारत के मौजूदा CJI justice U U Lalit ने अपने उत्तराधिकारी के तौर पर जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ के नाम की सिफारिश कर दी है। यानी ये तय हो गया है कि जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ भारत के अगले पचासवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनेंगे। लेकिन उनके नाम की सिफारिश के साथ ही एक इस, इस पूरे विषय को लेकर भी सवाल उठने शुरू हो गए हैं कि जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ के कोलिजियम में कितने लोग शामिल होंगे, उनके कोलिजियम का हिस्सा कौन-कौन होगा, और इसके लिए इस पूरे विषय के लिए 5+1 के फॉर्मूले को पेश किया जा रहा है। आज इस वीडियो में हम इसी फॉर्मूले को समझने की कोशिश करेंगे और साथ ही कोलिजियम प्रणाली से संबंधित तमाम पहलुओं पर भी बात करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी उन बिंदुओं की बात कर लेते हैं जिनके माध्यम से हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। तो वीडियो में सबसे पहले हम न्यूज़ यानी खबर पर बात करेंगे। इसके बाद ये भी जानेंगे कि आखिर ये जो कोलिजियम प्रणाली है, ये प्रणाली क्या है और ये प्रणाली किस तरह से काम करती है। साथ ही इस विषय को भी समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर भारत में कोलिजियम प्रणाली का विकास किस तरह से हुआ है और इसके विकास के साथ साथ कोलिजियम प्रणाली का स्वरूप किस तरह का है, यानी इसमें कौन-कौन लोग शामिल होते हैं। इसके अलावा मौजूदा समय में जो 5+1 का फॉर्मूला पेश किया जा रहा है, 5+1 कोलिजियम प्रणाली का जो फॉर्मूला पेश किया जा रहा है, आखिर वह फॉर्मूला क्या है, उस फॉर्मूले को भी समझने की कोशिश करेंगे। और अंत में एक प्रश्न पर भी बात करेंगे। प्रश्न मेंस का है और आप 250 शब्दों में इसे लिखने की कोशिश कर सकते हैं। आज का जो पूरा वीडियो है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र 2 से संबंधित है और आप इसे भारतीय राज्य व्यवस्था, भारतीय संविधान और सर्वोच्च न्यायालय जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले हमारी न्यूज़ देख लेते हैं। आज की हमारी जो न्यूज़ है वो इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड सेक्शन से है। हमारी खबर है कि principle of seniority and next CJI Chandrachud 5+1 collegium, यानी भारत के जो अगले, अ, CJI हैं, अगले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, उनके कोलिजियम के लिए 5+1 का जो फॉर्मूला पेश किया जा रहा है, जिस फॉर्मूले की चर्चा की जा रही है, आखिर वो फॉर्मूला क्या है, इसी को लेकर ये पूरी खबर लिखी गई है। इसी, इसी फॉर्मूले को लेकर, इसके तमाम पहलुओं को लेकर, उस फॉर्मूले को पेश करने की जरूरत क्यों पड़ी है, इसको लेकर इस खबर में चर्चा की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इस पूरे फॉर्मूले को विस्तार से समझने से पहले, इसका और ज़्यादा अध्ययन करने से पहले हम कोलिजियम प्रणाली के बारे में कुछ बुनियादी बातें जान लेते हैं कि आखिर ये कोलिजियम प्रणाली है क्या। तो कोलिजियम प्रणाली को सरल शब्दों में समझने की कोशिश करें तो ये प्रणाली मुख्य तौर पर भारत में जजों की नियुक्ति यानी न्यायाधीशों की नियुक्ति और उनके स्थानांतरण, उनके ट्रांसफर से संबंधित जो प्रणाली है उसी प्रणाली को कोलिजियम प्रणाली कहा जाता है। यानी जिस तरह से भारत में जजों की नियुक्ति होती है, उनको उनका तबादला होता है और उनकी नियुक्ति जिस तरह से होती है, उसी पूरे प्रोसेस को भारत में कोलेजियम प्रणाली कहा जाता है और इसी प्रणाली के माध्यम से जजों की नियुक्ति की जाती है। अब इस पूरी प्रणाली के विषय में एक सबसे विशेष बात यह है कि ये जो प्रणाली है, इस प्रणाली का जिक्र ना तो हमें भारत के संविधान में देखने को मिलता है और ना ही भारत के किसी कानून में हमें इस प्रणाली का जिक्र देखने को मिलता है। यानी ये प्रणाली ना तो भारतीय संविधान के किसी अनुच्छेद के तहत गठित की गई है और ना ही इसे भारत के किसी कानून के तहत गठन किया गया है इस पूरी प्रणाली का। तो अब ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर ये पूरी प्रणाली विकसित किस तरह से हुई है। तो इस पूरी प्रणाली का जो विकास है वो मुख्य तौर पर सर्वोच्च न्यायालय के तीन निर्णयों के माध्यम से हुआ है, तीन डिसीजंस के माध्यम से हुआ है और यही वजह है कि इस पूरी प्रणाली को भारत में जजों द्वारा जजों की नियुक्ति और जजों द्वारा जजों के स्थानांतरण यानी ट्रांसफर से संबंधित प्रणाली भी कहा जाता है, क्योंकि इस पूरी प्रणाली के तहत जजों द्वारा ही जजों की नियुक्ति की जाती है और जजों द्वारा ही जजों का ट्रांसफर किया जाता है। तो इसी वजह से ये प्रणाली काफी ज्यादा विशेष हो जाती है। अब भारत में जो सर्वोच्च न्यायालय की कोलेजियम प्रणाली है, सर्वोच्च न्यायालय का जो कोलेजियम है उसका स्वरूप कैसा है, उसके स्वरूप की बात करें तो इस पूरे कोलेजियम की अध्यक्षता करते हैं भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी भारत के CJI. और इस पूरी प्रणाली में, इस पूरे कोलेजियम में भारत के CJI के अलावा सर्वोच्च न्यायालय के चार अन्य वरिष्ठतम न्यायाधीश भी शामिल होते हैं। यानी CJI के अलावा इसमें जो सर्वोच्च न्यायालय के सुप्रीम कोर्ट के जो चार सबसे सीनियर जज होते हैं वो भी सर्वोच्च न्यायालय के कोलेजियम में शामिल होते हैं। तो ये तो बात हुई सर्वोच्च न्यायालय के कोलेजियम की, वो कोलेजियम क्या काम करता है। अब आगे बढ़ते हैं और भारत में इस कोलेजियम प्रणाली का विकास किस तरह से हुआ है, इसके विकास पर बात कर लेते हैं। तो इसके विकास को समझने से पहले हमें यह समझना होगा कि भारतीय संविधान में इससे संबंधित जजों की नियुक्ति से संबंधित क्या प्रावधान किए गए हैं। तो यदि आप भारतीय संविधान पर नजर डालेंगे तो आपको दो अनुच्छेद इस संबंध में काफी विशेष नजर आएंगे। सबसे पहला अनुच्छेद है अनुच्छेद 124(2 और दूसरा अनुच्छेद है अनुच्छेद 217(1। अब ये जो दोनों अनुच्छेद हैं ये भारत में जजों की नियुक्ति से संबंधित है। ये जो पहला अनुच्छेद है अनुच्छेद, अनुच्छेद 124(2, ये भारत में राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय के जजों की नियुक्ति का अधिकार प्रदान करता है। और जो दूसरा अनुच्छेद है अनुच्छेद 217(1, ये भारत में राष्ट्रपति को उच्च न्यायालयों यानी हाई कोर्ट्स के न्यायाधीशों की नियुक्ति का अधिकार प्रदान करता है। इन दोनों ही अनुच्छेदों में यह कहा गया है कि भारत के राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए संबंधित न्यायाधीशों से, जो भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है या फिर जो भी वरिष्ठ न्यायाधीश हैं, उन न्यायाधीशों से परामर्श करेंगे, उनके साथ कंसल्टेशन करेंगे। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि भारतीय संविधान में न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए परामर्श प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है, कंसल्टेशन प्रोसेस का कंसल्टेशन प्रोसेस का उल्लेख किया गया है। लेकिन जब तक भारत में कोलेजियम प्रणाली विकसित नहीं हुई थी, यानी कोलेजियम प्रणाली विकसित होने से पहले भारत में एक जो सवाल सबसे ज्यादा चर्चित था भारत में न्यायाधीशों की नियुक्ति को लेकर, वो सवाल ये था कि ये यहाँ पर भारतीय संविधान में जो परामर्श शब्द का उल्लेख किया गया है, ये परामर्श शब्द की प्रकृति क्या है, शब्द का नेचर क्या है, ये परामर्श किस प्रकृति का होता है। यानी यदि भारत में जो CJI हैं या जो वरिष्ठ न्यायाधीश हैं वो भारत के राष्ट्रपति को या भारत की सरकार को अपना कोई परामर्श देते हैं तो उस परामर्श का क्या नेचर होगा? क्या राष्ट्रपति के लिए, क्या सरकार के लिए उस परामर्श को मानना बाध्यकारी है? क्या राष्ट्रपति के लिए उस परामर्श को मानना जरूरी है या फिर राष्ट्रपति उस परामर्श को मानने से इनकार भी कर सकता है? इस तरह के तमाम सवालों को लेकर भारत में कोलेजियम प्रणाली विकसित होने से पहले चर्चा की जा रही थी और इस पूरी प्रणाली इन, इन तमाम सवालों की वजह से भारत में अक्सर से न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच काफी ज्यादा संघर्ष देखने को मिल रहा था। यानी कई बार ये देखने को मिला कि जिस तरह के नामों की सिफारिश न्यायपालिका द्वारा की जा रही थी उस तरह के नामों पर उस तरह के नामों पर सरकार विचार नहीं कर रही थी, उस तरह के नामों पर उन न्यायाधीशों की नियुक्ति नहीं की जा रही थी जिनकी सिफारिश सर्वोच्च न्यायालय के लोगों द्वारा, सर्वोच्च न्यायालय के CJI द्वारा या फिर भारत के जो तमाम वरिष्ठ न्यायाधीश हैं उनके द्वारा की जा रही थी। तो इसी वजह से दोनों के बीच हमें लंबे समय तक एक संघर्ष देखने को मिलता है और इसी संघर्ष के दौरान सर्वोच्च न्यायालय द्वारा तीन निर्णय दिए जाते हैं, तीन डिसीजंस दिए जाते हैं और इन्हीं डिसीजंस के आधार पर भारत में कोलेजियम प्रणाली का विकास होता है, collegium system का विकास होता है। अब कौन-कौन से हैं वो तीन डिसीजंस? उन तीन डिसीजंस की बात करें तो इसमें सबसे पहला डिसीजन है फर्स्ट जज केस। फर्स्ट जज केस हमें साल 1981 में देखने को मिलता है। फर्स्ट जज केस को हम आधिकारिक तौर पर एसपी गुप्ता केस के नाम से भी जानते हैं। अब हमने पहले ही बात की कि भारत में जजों की नियुक्ति के लिए, न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए परामर्शी प्रक्रिया अपनाई गई है। परामर्श शब्द का उल्लेख किया गया है भारतीय संविधान में, कंसल्टेशन शब्द का उपयोग किया गया है और इसी शब्द के उपयोग की वजह से भारत में पहले से ही लंबे समय से न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच संघर्ष चला आ रहा था। ऐसे में इसी संघर्ष को ध्यान में रखते हुए इस पूरे केस में सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्णय दिया था कि भारतीय संविधान में जो परामर्श शब्द का उल्लेख है, ऐसे में इस परामर्श शब्द की व्याख्या जो की गई है, सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि शब्द की व्याख्या सहमति के तौर पर नहीं की जा सकती है। यानी ये जो परामर्श शब्द लिखा हुआ है इसे CJI की सहमति के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। यानी सर्वोच्च न्यायालय ने यह स्पष्ट कर दिया था कि सरकार के लिए जो CJI का डिसीजन होता है, जो CJI की सिफारिश होती है, उस सिफारिश को मानना जरूरी नहीं है, वो सिफारिश बाध्यकारी नहीं होती है। ऐसे में इस निर्णय के माध्यम से सर्वोच्च न्यायालय ने जजों की नियुक्ति की प्रक्रिया में कार्यपालिका की भूमिका को, राष्ट्रपति की भूमिका को, सरकार की भूमिका को प्राथमिकता दी थी और इसी पूरे प्रोसेस में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा CJI की भूमिका को, इस पूरे प्रोसेस में जजों की नियुक्ति के प्रोसेस में CJI की भूमिका को केवल परामर्श तक सीमित कर दिया गया था, केवल कंसल्टेशन तक ही सीमित कर दिया गया था और इसके अलावा CJI की कोई भी ज्यादा विशेष भूमिका नहीं थी। और ये जो पूरा पूरा निर्णय है ये लगभग 12 सालों तक प्रचलित रहा। 12 सालों तक इसी तरह सरकार द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा जजों की नियुक्ति की गई। अब जब 12 सालों बाद साल उन्नीस में हमें सेकंड जज केस देखने को मिलता है और सेकंड जज केस में नौ जजों की एक बेंच ने जो एसपी गुप्ता केस था, इस केस के निर्णय को नौ जजों की बेंच द्वारा खारिज कर दिया जाता है और एक दूसरा डिसीजन दिया जाता है। अब यहाँ पर यह जान लेना जरूरी है कि ये जो एसपी गुप्ता केस था, जिसे हम फर्स्ट जज केस के नाम से भी जानते हैं, ये एसपी गुप्ता केस में सात जजों की एक बेंच ने अपना डिसीजन दिया था और जबकि ये जो सेकंड जज केस है, इस सेकंड जज केस में नौ जजों की एक बेंच ने अपना डिसीजन दिया था। तो जाहिर तौर पर ये जो सेकंड जज केस है, इस डिसीजन को, इस निर्णय को काफी ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। तो इस पूरे निर्णय में नौ जजों की बेंच ने एसपी गुप्ता केस के निर्णय को पूरी तरह से खारिज कर दिया था और सर्वोच्च न्यायालय ने अपने अलग निर्णय में कहा था कि जजों की नियुक्ति और उनका उनके ट्रांसफर से संबंधित जो प्रोसेस है, उस प्रोसेस में जो न्यायपालिका है उसको प्राथमिकता दी जानी चाहिए और इसी प्राथमिकता के आधार पर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सेकंड जज केस में अपने डिसीजन में कोलेजियम प्रणाली की शुरुआत की गई थी। यानी यहाँ पर स्पष्ट हो जाता है कि भारत में कोलेजियम प्रणाली की शुरुआत सेकंड जज केस के माध्यम से हुई थी, जो कि हमें साल उन्नीस सौ तिरानवे में देखने को मिला था। तो इस पूरे निर्णय में सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया था कि न्यायपालिका की स्वतंत्रता और अखंडता की रक्षा करना खुद न्यायपालिका का काम है, खुद शीर्ष अदालत का काम है। यानी शीर्ष अदालत को खुद अपनी स्वतंत्रता और अखंडता की रक्षा करनी होगी और इस तरह की स्वतंत्रता और अखंडता की रक्षा करने के लिए नियुक्ति और तबादलों की प्रक्रिया में CJI को प्राथमिकता दी जानी जरूरी है। तो इस तरह से इस निर्णय के माध्यम से सर्वोच्च न्यायालय द्वारा भारत में कोलेजियम प्रणाली का विकास किया गया था। लेकिन यहाँ विशेष बात यह है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सेकंड जज केस में जो कोलेजियम प्रणाली विकसित की गई थी, वो कोलेजियम प्रणाली का स्वरूप कुछ अलग था। क्या था उसका स्वरूप? तो उसको, उस कोलेजियम प्रणाली में मुख्य तौर पर पहले तो CJI शामिल थे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया शामिल थे। इसके अलावा उस कोलेजियम में सर्वोच्च न्यायालय के केवल दो वरिष्ठतम न्यायाधीश शामिल थे, केवल दो जो सीनियर जज थे वही शामिल थे। तो इस तरह से ये एक जो पूरा प्रोसेस डिसाइड किया था वो प्रोसेस ये था कि सरकार द्वारा सबसे पहले CJI और दो वरिष्ठतम जजों से परामर्श लिया जाता था और उस परामर्श के आधार पर जजों की नियुक्ति की जाती थी। इसके बाद इस नाम को राष्ट्रपति के पास भेजा जाता था, जो भी नाम जो कोलेजियम था उसके द्वारा तय किया जाता था उस नाम को राष्ट्रपति के पास भेजा जाता था और राष्ट्रपति के पास भेजने के बाद कार्यपालिका के लिए उस नाम को स्वीकृति देना अनिवार्य हो जाता था। हालांकि राष्ट्रपति एक बार फिर से पुनर्विचार के लिए इस नाम को वापस कोलेजियम के पास भेज सकते थे, लेकिन यदि कोलेजियम द्वारा दोबारा इस नाम को राष्ट्रपति के पास भेजा जाता पुनर्विचार के बाद, तो राष्ट्रपति के लिए, सरकार के लिए, कार्यपालिका के लिए इन सिफारिशों को मानना अनिवार्य हो जाता था, बाध्यकारी हो जाता था। इसके बाद आया थर्ड जज केस। अब थर्ड जज केस जो आया वो आया साल उन्नीस में। लेकिन यहाँ पहले एक सवाल ये भी उठता है कि जब हमारे पास सेकंड जज केस में एक कोलेजियम प्रणाली विकसित हो गई थी तो हमें थर्ड जज केस की ज़रूरत क्यों पड़ती है? तो इसके लिए आपको याद होगा कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 143 में राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय से किसी भी कानूनी मसले पर, किसी भी कानूनी मामले पर परामर्श लेने का अधिकार दिया गया है, सुझाव मांगने का अधिकार दिया गया है। इसी अधिकार का उपयोग करते हुए साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत के राष्ट्रपति के आर नारायणन ने परामर्श शब्द के अर्थ पर सर्वोच्च न्यायालय से सुझाव मांगा था। के आर नारायण ने, जो कि उस समय भारत के राष्ट्रपति थे, उन्होंने सर्वोच्च न्यायालय से प्रश्न किया था कि क्या केवल CJI की एकमात्र राय परामर्श के तहत आएगी या फिर इसके लिए कई न्यायाधीशों की राय की आवश्यकता होगी। यानी यदि केवल CJI भारत के कोलेजियम की ओर से अपनी राय देते हैं, अपना सुझाव देते हैं, अपनी सिफारिश देते हैं, तो क्या उनकी सिफारिश मान्य होगी, उनकी सिफारिश को स्वीकार किया जाएगा, या फिर इसके लिए अन्य न्यायाधीशों की सिफारिशों की भी जरूरत होगी, उनकी राय की भी जरूरत होगी। तो इस पूरे इस पूरे सवाल के एवज में जो सर्वोच्च न्यायालय ने उस समय अपना सुझाव दिया था, इस सुझाव के तौर पर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा कुछ दिशा निर्देश जारी किए गए थे, कुछ गाइडलाइंस जारी की गई थी और इन्हीं गाइडलाइंस के माध्यम से भारत में जो कोलेजियम प्रणाली का मौजूदा स्वरूप है, उस मौजूदा स्वरूप का विकास हुआ था। तो इस गाइडलाइंस के माध्यम से भारत में कोलेजियम प्रणाली विकसित हुई थी और ज़्यादा। तो क्या गाइडलाइंस थी? तो गाइडलाइंस ये थी कि कोलेजियम प्रणाली में सबसे पहले तो CJI शामिल होंगे, Chief Justice ऑफ इंडिया शामिल होंगे। इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय के कोलेजियम में सर्वोच्च न्यायालय के चार सबसे सीनियर जज भी शामिल होंगे। तो इस तरह से सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया था थर्ड जज केस में, जो कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में आया था, कि भारत में भारत की जो कोलेजियम प्रणाली है उसमें मुख्य तौर पर पांच जज शामिल होंगे, पांच न्यायाधीश शामिल होंगे और इन न्यायाधीशों की सिफारिश अनिवार्य होगी। सर्वोच्च न्यायालय ने अपने निर्णय में यह भी कहा था कि यदि कोलेजियम के दो जजों को लगता है कि जो जिस जिस नाम की सिफारिश की जा रही है वो नाम सही नहीं है, यानी दो जज अलग राय रखते हैं सर्वोच्च कोलेजियम से, तो उस व्यक्ति के नाम की सिफारिश नहीं की जाएगी। यानी जाहिर तौर पर सभी के लिए एक डेमोक्रेटिक सिस्टम विकसित करने की कोशिश की गई थी इस पूरी प्रणाली के माध्यम से। तो ये तो बात हुआ कि भारत में कोलेजियम प्रणाली का विकास किस तरह से हुआ। अब कोलेजियम प्रणाली का मौजूदा स्वरूप कैसा है, उस स्वरूप को समझ लेते हैं। उस स्वरूप की बात करें तो हमने पहले ही देखा कि भारत में जो कोलेजियम प्रणाली है उसका जो मौजूदा स्वरूप है ये मुख्य तौर पर थर्ड जज केस के माध्यम से विकसित हुआ था, जो कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में आया था। अब थर्ड जज केस में जो सर्वोच्च न्यायालय ने गाइडलाइंस दिए थे, उन गाइडलाइंस के मुताबिक भारत के collegium system में मुख्य तौर पर पांच जज शामिल होते हैं। एक तो खुद CJI होते हैं, दूसरा चार जो वरिष्ठ जज होते हैं, सबसे सीनियर जज होते हैं, वो शामिल होते हैं। अब यहाँ सवाल उठता है कि चार जज क्यों, चार लोगों को क्यों शामिल किया जाता है? तो इसके लिए भी सर्वोच्च न्यायालय ने थर्ड जज केस में अपना डिसीजन दिया था, उस डिसीजन में कारण भी बताया था।
सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था अपने डिसीजन में कि कोलेजियम के जो चार वरिष्ठ न्यायाधीश होंगे, उन वरिष्ठ न्यायाधीशों में से ज़रूर कोई ना कोई एक व्यक्ति भारत का संभावित CJI भी होगा, क्योंकि इस पूरे कॉलेजियम में सबसे वरिष्ठ लोग शामिल होते हैं, सबसे सीनियर लोग शामिल होते हैं, तो जाहिर तौर पर इनमें से कोई ना कोई भारत का अगला CJI भी होगा। तो जब भारत का अगला CJI होगा तो इस CJI होने के माध्यम से इस पूरी प्रणाली के जरिए भारत में जो सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित निर्णय है, जो डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस है, उस प्रोसेस में कॉन्टिन्यूटी सुनिश्चित की जा सकती है, निरंतरता सुनिश्चित की जा सकती है। इसी वजह से चार जजों को शामिल किया जाता है। अब इसके लिए हम मौजूदा उदाहरण को भी समझ सकते हैं। भारत के मौजूदा CJI है Chief Justice U U Lalit. अब यू यू ललित के जो कोलेजियम है उसमें मुख्य तौर पर चार न्यायाधीश शामिल हैं और इन चार न्यायाधीशों में जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ भी है। अब जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ भारत के अगले CJI भी होंगे, वो जस्टिस यू यू ललित के उत्तराधिकारी भी हैं। तो जाहिर तौर पर जस्टिस यू यू ललित ने जो डिसीजंस लिए हैं उन डिसीजंस की कंटिन्यूटी को बनाए रखने के लिए जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेंगे और उनके डिसीजंस को और ज़्यादा आगे बढ़ाएंगे। तो इस तरह से हमने डिसीजन मेकिंग का जो प्रोसेस है उसकी कंटिन्यूटी को सुनिश्चित कर दिया इस पूरी प्रोसेस के माध्यम से, इस पूरी प्रणाली के माध्यम से। लेकिन अब यहाँ सवाल उठता है कि यदि ऐसा नहीं होता है तो क्या होगा? यानी यदि ऐसा होता है कि जो भी चार न्यायाधीश कोलेजियम में शामिल किए जा रहे हैं, जो भी चार सीनियर न्यायाधीश हैं, सीनियर जज हैं, उनमें से कोई भी भारत का अगला CJI नहीं है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? यानी स्थिति ऐसी बनती है कि जो भारत का अगला CJI है वो कोलेजियम का हिस्सा ही नहीं है, तो ऐसे में क्या होगा? इसको लेकर भी सर्वोच्च न्यायालय ने थर्ड जज केस में कुछ डिसीजंस दिए थे। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि यदि ऐसा होता है कि जो भारत का अगला CJI है वो कोलेजियम का हिस्सा नहीं है, तो ऐसी स्थिति में जो अगला CJI है वो अपने आप ऑटोमेटिक तरीके से भारत के कोलेजियम प्रणाली का हिस्सा बन जाएगा, सर्वोच्च न्यायालय की कोलेजियम का हिस्सा बन जाएगा और इसके लिए भारत से संबंधित जो प्रावधान है उन प्रावधानों में कोई भी बदलाव करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब ये जो डिसीजन है कि वो ऑटोमेटिक तरीके से कोलेजियम प्रणाली का हिस्सा बन जाएगा, यहीं से भारत में सर्वोच्च न्यायालय का जो कोलेजियम है उसके लिए 5+1 का फॉर्मूला विकसित होता है। तो ये फॉर्मूला किस तरह से विकसित होता है उसको समझने के लिए हमें मौजूदा स्थिति को समझना होगा। मौजूदा जो स्थिति बन रही है जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ के कोलेजियम को लेकर उस स्थिति को और ज़्यादा विस्तार से समझना होगा। तो सबसे पहले बात करें जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की, तो जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ भारत में 9 नवंबर 2022 को भारत के 50वें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनेंगे, भारत के मुख्य न्यायाधीश बनेंगे। और इस तरह से जब वो भारत के मुख्य न्यायाधीश बन जाएंगे तो नियमों के मुताबिक उनकी कोलेजियम में जो सबसे चार सीनियर मोस्ट जज हैं सुप्रीम कोर्ट के वो शामिल होंगे। तो इस तरह से उनके कोलेजियम में मुख्य तौर पर justice Sanjay Kishan Kaul, justice Abdul Nazeer, justice K M Joseph और जस्टिस एम आर शाह शामिल होंगे, क्योंकि ये सर्वोच्च न्यायालय के सबसे सीनियर मोस्ट जज हैं चार। तो इस तरह से नियमों के मुताबिक इन पांच लोगों को मिलाकर भारत का सुप्रीम कोर्ट कोलेजियम बनेगा। लेकिन इस कोलेजियम में बदलाव तब आएगा जब 4 जनवरी 2023।
को जस्टिस नज़ीर सेवानिवृत्त हो जाएंगे। जो जस्टिस नज़ीर हैं वो रिटायर हो जाएंगे और जब जस्टिस नज़ीर रिटायर होंगे तो उनकी जगह इस Collegium में शामिल होंगे जस्टिस अजय रस्तोगी। तो इस तरह से उनके Collegium में एक बार नया Collegium बनेगा और इस नए Collegium में फिर से चार लोग शामिल होंगे और ये चार लोग होंगे justice Kaul, justice Joseph, justice Shah और जस्टिस अजय रस्तोगी। इसके बाद एक बार फिर से 15 मई 2023 को इस Collegium में दोबारा से बदलाव देखने को मिलेगा, क्योंकि 15 मई 2023 को एक बार फिर से जस्टिस शाह सेवानिवृत्त हो जाएंगे और जब जस्टिस शाह रिटायर होंगे तो उनके रिटायरमेंट के बाद एक नया नाम इस Collegium में शामिल होगा और इस नए व्यक्ति का नाम है जस्टिस संजीव खन्ना। यानी जस्टिस संजीव खन्ना भारत के Collegium में शामिल होंगे 2023 में। लेकिन अब यहाँ विशेष बात यह है कि जो जस्टिस संजीव खन्ना है वो भारत के अगले CJI है। जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ के बाद जस्टिस खन्ना ही भारत के अगले CJI बनेंगे। जस्टिस खन्ना साल 2024 में 11 नवंबर 2024 को भारत के Chief Justice of India बनेंगे, क्योंकि 2024 से पहले ये जो तमाम ये जो चार न्यायाधीश हैं जो सबसे सीनियर मोस्ट हैं कि तब तक रिटायर हो चुके होंगे। तो इस तरह से जो जस्टिस खन्ना है वो भारत के अगले CJI होंगे। लेकिन अब यहाँ विशेष बात यह है कि जो भारत का अगला CJI है, जो भारत का अगला Chief Justice of India है, वो भारत के Collegium में तकरीबन एक वर्ष तक शामिल ही रही है। 2022 से 2023 तक जस्टिस खन्ना भारत के जो collegium system है, भारत का जो Collegium है, उसमें शामिल ही नहीं है। तो इस वजह से इन्हें शामिल करने के लिए एक नए फॉर्मूले की बात की जा रही है, एक नए पैटर्न की बात की जा रही है और इस नए पैटर्न के तहत जो जस्टिस खन्ना है वो 2023 के बदले 2022 में ही इस Collegium का हिस्सा बन जाएंगे। और इस तरह से जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ के Collegium में पांच लोग नहीं बल्कि छह लोग शामिल होंगे। एक तो खुद जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ हैं, इसके अलावा ये चार लोग हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट के सबसे सीनियर मोस्ट जज हैं और इन पांच लोगों के अलावा जस्टिस खन्ना भी डॉक्टर जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ के जो Collegium है उस Collegium का हिस्सा होंगे। तो इसी वजह से इस पूरी प्रणाली को 5+1 सिस्टम के नाम से संबोधित किया जा रहा है, क्योंकि इस पूरे सिस्टम में छह लोग शामिल होंगे। तो ये तो बात हुई 5+1 Collegium फॉर्मूले की। मुझे आशा है कि इस फॉर्मूले को आप समझ गए होंगे। इसको आप और दोबारा रिपीट पर, लूप पर भी समझ सकते हैं। अब अंत में एक प्रश्न की बात कर लेते हैं। प्रश्न मेंस का है और आप 250 शब्दों में इसे लिखने की कोशिश कर सकते हैं। आज का हमारा जो प्रश्न है, प्रश्न है कि भारत में न्यायपालिका द्वारा विकसित Collegium प्रणाली का समालोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। आपको 250 शब्दों में लिखना है कि भारत में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किस तरह से Collegium प्रणाली विकसित की गई और इस Collegium प्रणाली के आपको पक्ष और विपक्ष में भी तर्क लिखने हैं। इसके अलावा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि भारत में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किस निर्णय के माध्यम से Collegium प्रणाली विकसित की गई थी और ये किस साल विकसित की गई थी। ये प्रणाली फर्स्ट जज केस के माध्यम से विकसित हुई थी, सेकंड जज केस के माध्यम से विकसित हुई थी या फिर थर्ड जज केस के माध्यम से विकसित हुई थी। आप इसे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मुझे आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से जिन बिंदुओं पर चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे।
इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।